गर्मजोशी से आपका स्वागत है हमारे अबंडेंट लाइफ टेलीविजन प्रोग्राम में। प्यारे दोस्तों, मैं भरोसा करता हूं कि जो संदेश मैं आपको बता रहा हूं ये आपके लिए आशीष हैं। मैं आपका फीडबैक सुनना चाहता हूं। कृपया मेरा ईमेल एड्रेस नोट कीजिए और मुझे अपना फीडबैक दीजिए, अपनी सलाह दीजिए और यदि हो तो सुधार भी बताइए और अपने प्रार्थना निवेदन भी भेजिए। हम बड़ी खुशी से आपके लिए प्रार्थना करेंगे और हम आपको प्रत्युत्तर भी देंगे। पिछले तीन प्रोग्राम से मैं आपको बता रहा हूं मसीह विश्वासी के जीवन में पवित्र आत्मा की सेवकाई। पवित्र आत्मा तो हमें एक बहुत ही सामर्थ्य वरदान के रूप में दिया गया है कि वो हम में वास करें, कि वो हम में बना रहे। और पवित्र आत्मा जो हम में वास करता है वो तीन क्षेत्रों में काम करता है। एक तो वो सच में मदद करता है कि पवित्र आत्मा के वरदानों का उपयोग करे, ये नंबर एक है। रोमियो अध्याय बारह, पहला कुरिन्थियों अध्याय बारह, इसमें पवित्र आत्मा के तेरह वरदान हैं जो पूरी तरह अनुग्रह से दिए गए हैं। कोई भी मांग नहीं सकता या प्रार्थना नहीं कर सकता इनमें से किसी भी वरदान के लिए। ये पवित्र आत्मा द्वारा दिए जाते हैं, परमेश्वर की इच्छा के द्वारा, ताकि ये वरदान सक्रिय होकर काम करे लोकल चर्च में। इससे पूरे कलीसिया की उन्नति हो सके। दूसरे शब्दों में, हर एक चर्च में हर एक मसीह विश्वासी, उनमें पवित्र आत्मा का एक वरदान तो है। उस व्यक्ति को जानना होगा कि ये वरदान कौन सा है और उस वरदान का उपयोग किया जाना चाहिए कलीसिया की सेवकाई में, चर्च के जीवन में, ताकि वो चर्च उस वरदान के द्वारा शुद्ध किया जाए, उन्नति पाए, ताकि वह आत्मिक रीति से बढ़ता जाए। आगे भविष्य में मैं आपको पवित्र आत्मा के इन तेरह वरदानों के बारे में बताऊंगा। पवित्र आत्मा दूसरा भी काम करता है और वो है पवित्र आत्मा के फल, गलातियों अध्याय पाँच वचन बाईस। और ये फल क्या हैं? ये तो मसीही विश्वासी के जीवन के नौ सुंदर स्वभाव गुण हैं जो हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु में पाए जाते हैं। ये पवित्र आत्मा है जो इन फलों को उत्पन्न करता है। और ये नौ ऐसे सुंदर गुण या विशेषताएं, और इनमें से हर एक विशेषता हमारे मसीह जीवन को सुंदर, जीने लायक बनाते हैं और यह हमें बहुतायत का जीवन देते हैं। और तीसरा काम जो पवित्र आत्मा करता है वो है पवित्र आत्मा की सेवकाई।
ये बाइबल में एक सूची के रूप में नहीं दिए गए हैं, खास करके नए नियम में। तो मैंने यही किया है, मैंने वचनों में खोजा है और ऐसी बहुत सी सेवकाई और कामों को एक साथ जोड़ा है जो पवित्र आत्मा विश्वासी के जीवन में करता है। ये तो बीस से भी ज़्यादा हैं प्यारे दोस्तों। और इन संदेशों में मैं आपको ये बता रहा हूँ ऐसी ही कुछ अद्भुत सेवकाइयाँ। और आज हम एक और सेवकाई देखने वाले हैं, लेकिन उसके पहले मेरे पिछले संदेश में मैंने आपको बताया था कुछ ऐसे गलत अनुवाद के बारे में या गलत धारणाएँ या पवित्र आत्मा के बारे में गलत समझना। और ऐसे लोग जिनमें इस तरह की गलत फहमी होती है, वो परमेश्वर के वचन का पालन करें। और ऐसे ही कुछ गलत समझ के बारे में मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में बताया था। ये प्रोग्राम आप YouTube पर देख सकते हैं। टाइप कीजिए जोसेफ किशोर इंग्लिश और आप ये संदेश पा सकते हैं। और इन गलत धारणाओं के बारे में आप सुनिए और कितने सुंदर रीति से मैंने इसे सुधारा है परमेश्वर के वचन के अधिकार पर। हमें खुद को सुधारना होगा। कोई भी किसी को गलत मार्ग पर नहीं लेकर जाना चाहिए या पवित्र आत्मा के बारे में लोगों पर दोष न लगाएँ। मैं आपको और दो गलत धारणाओं के बारे में बताऊँगा और फिर हम देखने वाले हैं पवित्र आत्मा की एक और सेवकाई के बारे में। एक और गलत धारणा तो ये है, आज ऐसे कुछ प्रचारक हैं, यहाँ तक कि पास्टर या टेलीविज़न स्पीकर हैं, जो ये कह रहे हैं, मैं आप में पवित्र आत्मा उंडेल सकता हूँ। वो ऐसा करने की कोशिश करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये तो गलत है। वो कहते हैं, मैं आपको पवित्र आत्मा की सामर्थ दे सकता हूँ। नहीं, वो आपको पवित्र आत्मा की सामर्थ नहीं दे सकते हैं। वो बस यही कर सकते हैं, वो पवित्र आत्मा की सामर्थ को खोल सकते हैं लोगों में ताकि उन्हें आशीष दे, कि उनमें आशीष उंडेले, उन्हें छुटकारा दे, कि उन्हें बल दे, लेकिन वो कभी मसीह विश्वासी को पवित्र आत्मा की सामर्थ से नहीं भर सकते हैं। यदि कोई पवित्र आत्मा की सामर्थ से भर जाना चाहता है, वो तो किया जा सकता एक बहुत ही सुंदर प्रतिदिन के अनुभव से, जिसे कहते हैं पवित्र आत्मा से भरते चले जाना। ये पवित्र आत्मा से भरा जाना तो मसीह विश्वासी के जीवन में होता है, यदि वो निश्चित सिद्धांतों को मानते हैं तो। और वो भरा जाना उस व्यक्ति को पवित्र आत्मा की सामर्थ देता है।
और वो भी सामर्थ उंडेल सकते हैं कि लोगों को आशीष दे। मैं यही कहना चाहता हूँ, कृपया कोई भी परमेश्वर का दास विश्वासियों को ये कहकर धोखा न दे, मैं तुम्हें पवित्र आत्मा की सामर्थ पाने लगाऊँगा, मैं तुम्हें पवित्र आत्मा की सामर्थ से भर दूँगा। आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। एक और गलत धारणा है और वो है पवित्र आत्मा का बपतिस्मा मतलब अन्य भाषा में बोलना। बाइबल में ये कहीं पर भी नहीं कहता है। दोस्तों, हमेशा आप याद रखिए, पवित्र आत्मा का बपतिस्मा तो निश्चय ही नहीं जुड़ा हुआ है कि बस केवल आत्मिक भाषा में बोलते जाएँ, लेकिन पवित्र आत्मा का बपतिस्मा तो पवित्र आत्मा की सामर्थ से जुड़ा हुआ है। लूका अध्याय तीन वचन सोलह। तो यूहन्ना ने उन सबसे कहा, मैं तो तुम्हें पानी से बपतिस्मा देता हूँ, परंतु वो आने वाला है जो मुझसे शक्तिमान है। मैं तो इस योग्य भी नहीं कि उसके जूतों का बंधन खोल सकूँ। वो तुम्हें पवित्र आत्मा से और आग से, गौर कीजिए, बपतिस्मा देगा। पवित्र आत्मा का बपतिस्मा तो जुड़ा है पवित्र आत्मा की आग से, केवल अन्य भाषा में बोलने से नहीं है। अब ये आग क्या है? यूहन्ना बपतिस्मा दाता भविष्यवाणी कर रहा था। मेरे बाद में जो आने वाला है वो है मसीहा, यीशु, प्रभु और उद्धारक। और क्रूस पर उसके काम और पुनरुत्थान के बाद में वो पवित्र आत्मा का वरदान भेजेगा। और पवित्र आत्मा का वरदान ऐसा होगा, ऐसी आग जो शुरू के प्रेरितों में थी। चलिए इस वचन को पढ़ते हैं। और उन्हें आग की सी जीभें फटती हुई दिखाई दी और उनमें से हर एक के ऊपर आ ठहरी। वे सब पवित्र आत्मा से भर गए और जिस प्रकार आत्मा ने उन्हें बोलने की सामर्थ्य दी, वे अन्य अन्य भाषा बोलने लगे। मैं सोचता हूँ ये गलत धारणा इस कारण आई कि जब शुरू के प्रेरितों के ऊपर पवित्र आत्मा उतरा, वो आग के जैसे आया और ये उन्हें आग की जीभों सी दिखाई दी। तो किसी ने जल्दी से इस बात को पकड़कर कहा, वो भाषाएँ तो आत्मिक भाषाएँ हैं। अगर आप वचनों में देखें तो वो जीभें और कुछ नहीं, लेकिन वो तो वहाँ पर आग प्रकट हुई थी जीभों के जैसे। इनका आत्मिक भाषा से कोई संबंध नहीं था और ना ही इसका कोई संबंध है अन्य भाषा में बोलने से।
ये केवल जीभें हैं, आग हैं। प्रेरितों के काम अध्याय दो वचन चार, ये तो दूसरी भाषा में बोलने से जुड़ा हुआ है, यानी ये तो ऐसी भाषा में बोलना है, उन लोगों की भाषा जो उस समय वहां उपस्थित थे। इन जीभों का सरल अर्थ है साइंटिफिकली कि ये तो आग किसी जीभें आई, पर बात तो ये है, जब उन्होंने पवित्र आत्मा प्राप्त किया आग के रूप में, और वो आग क्या है दोस्तों? ये तो वो क्रूस और पुनरुत्थान की सामर्थ है जो यीशु ने खोली थी। और यीशु ने उस क्रूस और पुनरुत्थान की सामर्थ तो पवित्र आत्मा को दी थी, और जब पवित्र आत्मा उनके ऊपर उतराया तो उन्होंने सामर्थ प्राप्त की। इसलिए प्रेरितों के काम अध्याय एक वचन आठ में यीशु ने ये अद्भुत वचन बोले थे, परंतु जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ पाओगे और यरूशलेम और सारे यहूदिया और सामरिया में और पृथ्वी की छोर तक मेरे गवाह होंगे। इस तरह यीशु ने कहा। पवित्र आत्मा का जो बपतिस्मा है उसका कोई संबंध नहीं है एक तो आत्मिक भाषा में बोलने से या अन्य भाषा में बोलने से। पवित्र आत्मा का बपतिस्मा केवल बताता है उस आग, सामर्थ के बारे में, और उस सामर्थ के द्वारा प्यारे दोस्तों शुरू के जो प्रेरित थे वो अन्य भाषा में बोलने लगे, और उसी सामर्थ के द्वारा कुछ विश्वासी जैसे पवित्र आत्मा उन्हें देता है ऐसा वरदान कि वह आत्मिक भाषा में बोलते जाएं तो वो भी बोल पाते हैं। ये वही सामर्थ्य जो काम कर रही है। अन्य अन्य भाषा में बोलना, आत्मिक भाषा में बोलना, और ये वही सामर्थ है जो काम कर रही है पवित्र आत्मा ने दिए हुए सभी वरदानों के अंदर, सभी मसीह विश्वासियों के लिए, सभी कलीसियाओं में। तो हम यहाँ पर यही कह रहे हैं, कृपया कभी ये मत सिखाइए कि पवित्र आत्मा का बपतिस्मा तो केवल अन्य भाषा में बात करने से ही संबंधित है। इसका उससे कोई संबंध नहीं है। इसका केवल यही अर्थ है, ये तो क्रूस की सामर्थ है, पुनरुत्थान की सामर्थ है, प्रभु यीशु मसीह की सामर्थ है जो पवित्र आत्मा को दी गई ताकि वो उंडेली जाए शुरू के प्रेरितों में और उन सभी उद्धार पाए हुए लोगों में पूरे संसार में। आज भी हम में जो पवित्र आत्मा है, इसे लिख लीजिए दोस्तों, वो आग है, वो सामर्थ है, और उस सामर्थ के द्वारा मसीह जीवन में सब कुछ होता है। बाइबल में निश्चय ऐसी शिक्षा है जिसके बारे में प्रेरित पौलुस बताता है, वह है पवित्र आत्मा का बपतिस्मा। पवित्र आत्मा का बपतिस्मा जिसके बारे में यूहन्ना बपतिस्मा दाता ने कहा वो तो अलग है।
और पवित्र आत्मा का बपतिस्मा जिसके बारे में पौलुस ने कहा है वो तो बिल्कुल अलग है। मैंने अभी आपको बताया कि यूहन्ना बपतिस्मा दाता के अनुसार पवित्र आत्मा का बपतिस्मा क्या है, ये है, वो तो सामर्थ है। अब प्रेरित पौलुस ने भी पवित्र आत्मा के बपतिस्मे के बारे में कहा है। मैं ये वचन आपके लिए पढ़ रहा हूँ। पहला कुरिन्थियों अध्याय बारह वचन तेरह। क्योंकि हम सबने, क्या यहूदी हो क्या यूनानी, क्या दास हो क्या स्वतंत्र, एक ही आत्मा के द्वारा एक देह होने के लिए बपतिस्मा लिया है और हम सबको एक ही आत्मा पिलाया गया। पवित्र आत्मा का बपतिस्मा का सरल अर्थ है उद्धार पाया व्यक्ति ये तो मसीह की सार्वभौमिक देह में जुड़ा हुआ होता है। कि उद्धार पाया व्यक्ति सार्वभौमिक कलीसिया में एक साथ जोड़ दिया जाता है कि वो मसीह की देह बन जाए। बहुत ही अद्भुत सत्य है, हर एक विश्वासी जो उद्धार पाया है, जिस पल उन्होंने पवित्र आत्मा प्राप्त किया, वो तो निश्चय ही भाग बन चुके हैं प्रभु यीशु मसीह की कलीसिया के पूरे संसार में। कोई फर्क नहीं पड़ता वो व्यक्ति किस चर्च में जुड़ा है, वो तो मसीह चर्च के यूनिवर्सल सदस्य अब बन चुके हैं। और वो क्यों उनमें जोड़े जाते हैं और वो क्यों मसीह की देह बन जाते हैं? फिर कहूं, पढ़िए पहला कुरिन्थियों अध्याय बारह। हर एक व्यक्ति मसीह की देह में जोड़ा गया है बस इसलिए कि पवित्र आत्मा के वरदान ने जो उस व्यक्ति को दिया है वो मसीह की देह के लिए लाभदायी हो। ये तो सच में बहुत सुंदर है। पौलुस मनुष्य की देह के बारे में कहता है, उदाहरण के लिए अगर मानव देह को देखें तो इसके बहुत से अंग हैं। क्या हमने कभी जाना है हमारी जो शारीरिक देह है उसका कोई भी अंग अपने लिए नहीं जीता, अपने लिए काम नहीं करता। मनुष्य की देह में हर एक अंग जो है वो तो अपने कामों के द्वारा वो देह के दूसरे अंगों के लिए काम करता है। ये देह को जीवन देता है। यही बात है मसीह कलीसिया का जो हर एक व्यक्ति है वो तो मसीह की देह में अंग है। वो तो केवल अपने लिए नहीं जीते हैं, वो केवल जीते हैं कि मसीह की देह को जीवन दे सके, शुद्धिकरण के लिए, उन्नति के लिए, कलीसिया की उन्नति के लिए। ये तो बहुत ही अद्भुत बातें हैं। समस्या तो बस यही है दोस्तों कि बहुत से जो विश्वासी हैं, बहुत से चर्च में वो केवल ये नहीं जानते हैं कि कौन से वरदान है जो पवित्र आत्मा ने दिए हैं, या आत्मिक वरदान है, अनुग्रह का वरदान, और इसलिए वो कलीसिया में उनका उपयोग नहीं करते हैं, और इसलिए कलीसिया को जितना बढ़ना चाहिए उतना नहीं बढ़ रही है।
मसीह की देह में और मसीह के स्वरूप में आत्मिक रीति से कि प्रभु यीशु मसीह के सुंदर चर्च हो जाएं और इन वरदानों का उपयोग नहीं किया गया, इसलिए शैतान आ जाता है और सारी समस्याएं लाता है। सीखने के लिए बहुत कुछ है। जो पास्टर और जो प्रचारक हैं वो ऐसी शिक्षाओं को ले ले। देखिए, ऐसे तेरह वरदान हैं, उनमें से चौथा है प्रेम, कुल मिलाकर चौदह हैं। इन्हें विश्वासियों को सिखाइए, उन्हें ये जानने दीजिए कि पवित्र आत्मा ने उन्हें कौन सा वरदान दिया, और साथ ही उनकी मदद कीजिए कि उस वरदान को पहचानें और कैसे उस वरदान का उपयोग करें, कलीसिया की उन्नति के लिए उसका उपयोग करें। तो हम क्या सीख रहे हैं? कृपया ये मत सिखाइए कि पवित्र आत्मा का बपतिस्मा तो केवल जुड़ा है अन्य भाषा में बातें करने से ही। प्रेरित पौलुस के अनुसार पवित्र आत्मा का जो बपतिस्मा है ये तो जुड़ा है कि एक मसीह विश्वासी को सार्वभौमिक कलीसिया में यानी यूनिवर्सल चर्च में जोड़ता है, जो मसीह की देह में जोड़ा गया, इसलिए कि वो विश्वासी उस वरदान के द्वारा वो कलीसिया की उन्नति में मदद करें आत्मिक रीति से और मसीह के स्वरूप में बदलते जाएं। तो ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और पवित्र आत्मा की एक और सेवकाई को देखते हैं जो मनुष्य में काम करती है। इसमें पहली जो सेवकाई है कि पवित्र आत्मा बहुत ही महान मन फिराव खोलता है। ये संदेश YouTube पर है, टाइप कीजिए जोसेफ किशोर इंग्लिश और आप मेरे चैनल पर जा सकते हैं और आप सुन सकते हैं इस पहली सेवकाई के बारे में जो पवित्र आत्मा मसीह विश्वासी के जीवन में करता है। अब चलिए दूसरी सेवकाई पर चर्चा करते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये तो पवित्र आत्मा है जो नया जन्म देता है, वो भी उद्धार में। अब ये सुंदर विचार दिया गया है यूहन्ना का सुसमाचार अध्याय तीन वचन तीन से आगे। यीशु ने उसको उत्तर दिया, मैं तुझसे सच सच कहता हूँ, यदि कोई नए सिरे से न जन्मे तो परमेश्वर का राज्य देख नहीं सकता। यीशु यहाँ बात कर रहे थे एक यहूदी धार्मिक अगुवे से, निकुदेमुस से। यीशु उससे स्पष्ट कह रहे थे, तुम्हें उद्धार पाना होगा। और ये जो उद्धार है ये किसके बारे में है? ये तो नया जन्म है। ये तो नया जन्म पाना है। केवल वो व्यक्ति जो नया जन्म पाया है वो परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करता है इस पृथ्वी पर और आगे जाकर अनंत काल में।
लेकिन ये नया जन्म किस तरह से संभव है? खैर, इसके पीछे त्रिएकता है। पिता ने इसकी ठान ली, यीशु ने इसे पूरा किया और पवित्र आत्मा उस व्यक्ति को ये नया जन्म का अनुभव देता है। इस अद्भुत वचन को सुनिए, यूहन्ना अध्याय तीन वचन आठ। हवा जिधर चाहती है उधर चलती है और तू उसका शब्द सुनता है, परंतु नहीं जानता कि वो कहाँ से आती है और किधर को जाती है। जो कोई आत्मा से जन्मा है वो ऐसा ही है। यहाँ पर इंग्लिश में कैपिटल एस आया मतलब पवित्र आत्मा। प्रेरितों के काम दो में हम दिलचस्प बात पढ़ते हैं कि आंधी की सनसनाहट हुई। वाह, आंधी की सनसनाहट हुई। और यीशु यहाँ पर पवित्र आत्मा के बारे में कहते हैं कि वो हवा जैसे है, वो बहता है, पवित्र आत्मा बहता है। और ये सब कुछ कैसे होता है दोस्तों? जब कोई व्यक्ति यीशु के उद्धार का सुसमाचार सुनता है, जब वो अपने पापों के बारे में कायल होता है, जब वो व्यक्ति अपने पापों से मन फिराता है, जब वो व्यक्ति यीशु के सामने उन पापों का अंगीकार करता है और प्रभु से क्षमा माँगता है और यीशु को स्वीकार करता है अपने हृदय में व्यक्तिगत उद्धारकर्ता के रूप में, तब बहुत ही अद्भुत काम होता है। पवित्र आत्मा उस व्यक्ति को नया जन्म पाने का अनुभव देता है। अगर पवित्र आत्मा काम न करें तो कोई उद्धार नहीं पाएगा और कोई भी इस सुंदर अनुभव से होकर नहीं जाएगा जिसे कहते हैं नया जन्म पाना या नए सिरे से जन्म लेना। तो नया जन्म पाने के लिए देखिए यहाँ पर पिता है और यहाँ पर यीशु हैं और पवित्र आत्मा भी है। त्रिएकता ये तो पीछे काम करने वाली सामर्थ है किसी व्यक्ति के नए जन्म पाने में। तो चलिए गहराई में चलते हैं। किस तरह से पवित्र आत्मा किसी व्यक्ति को नया जन्म पाने का अनुभव देता है? प्यारे दोस्तों, ये तो बहुत ही अद्भुत है। पवित्र आत्मा ही नए जन्म पाने का अनुभव देता है उस व्यक्ति में काम करने के द्वारा, और वो लेकर आता है तीन बहुत ही अद्भुत ऐसे बदलाव, बहुत ही अद्भुत ऐसे बदलाव। इसे लिख लीजिए। नंबर एक, ये तो पवित्र आत्मा है जो नया जन्म पाने का अनुभव देता है उस व्यक्ति की आत्मा को।
मैं आपके लिए पढ़ रहा हूँ यूहन्ना अध्याय तीन वचन छह, क्योंकि जो शरीर से जन्मा है वो शरीर है और जो आत्मा से जन्मा है वो आत्मा है। वाह! उद्धार के पहले, नया जन्म पाने के अनुभव के पहले उस मनुष्य की आत्मा तो मर नहीं जाती है, लेकिन वो सक्रिय नहीं होती है, बिल्कुल बेजान होती है परमेश्वर के बिना। लेकिन पवित्र आत्मा नया जन्म देता है उस व्यक्ति की आत्मा को, और फिर अचानक ही वो नया जन्म पाता है, नया हो जाता है, नया जीवन। और इसे गौर से सुनिए दोस्तों, उस नया जन्म पाने के अनुभव के द्वारा एक बार पवित्र आत्मा हमारे अंदर की आत्मा को नया बनाता है तो वो आत्मा तुरंत ही परमेश्वर के साथ में जुड़ जाती है। थियोलॉजी में हम इसे कहते हैं परमेश्वर के साथ में मेल मिलाप। अद्भुत शिक्षा है। तो नया जन्म पाने का जो अनुभव है, यह आत्मा का नया जन्म पाना है कि परमेश्वर के साथ में फिर से जुड़ जाए। ये मेल मिलाप है संबंध के लिए और संगति के लिए। मैं आपको इसके बारे में बहुत कुछ बता सकता हूँ, अभी मैं बस इतना ही कहूँगा कि ये तो पवित्र आत्मा है जो उस मनुष्य की आत्मा को नया जन्म का अनुभव देता है। और दूसरी बात, ये तो पवित्र आत्मा है जो नया जन्म देता है उस व्यक्ति के हृदय को। मैं आपके लिए पढ़ रहा हूं तीतुस की पत्री अध्याय तीन वचन पाँच से। तो उसने हमारा उद्धार किया और ये धर्म के कामों के कारण नहीं जो हमने आप किए, पर अपनी दया के अनुसार नए जन्म के स्नान और पवित्र आत्मा के हमें नया बनाने के द्वारा हुआ। बहुत ही अद्भुत वचन है। किसी व्यक्ति के उद्धार पाने की इस पूरी क्रिया में, यानी नया जन्म का अनुभव पाने में, तो पवित्र आत्मा केवल उस आत्मा को ही नया जन्म नहीं देता है। मुझे गौर से सुनिए दोस्तों, ये उस व्यक्ति के हृदय को भी नया जन्म देता है। वो हृदय नया बनाया जाता है, वो व्यक्ति नया स्वभाव प्राप्त करता है, और ये तो पवित्र आत्मा के काम के द्वारा है। ये अद्भुत है। जब हम यीशु को अपने उद्धारकर्ता प्रभु के रूप में स्वीकार करते हैं, पापों से पश्चाताप करते हैं, अंगीकार करते हैं, उसे अपना उद्धारकर्ता और प्रभु स्वीकार करते हैं और बपतिस्मा लेते हैं, हम इसे नहीं जान पाते हैं, लेकिन बिल्कुल अगले ही पल में पवित्र आत्मा हमारे हृदय को नया बना देता है। एक नया हृदय। ये बहुत ही अद्भुत है। क्यों नया हृदय? क्यों नया स्वभाव? इसे गौर से सुनिए दोस्तों, ताकि उस नए हृदय के द्वारा हम प्रतिदिन अपने प्रभु यीशु मसीह के चरित्र में बढ़ते चले जाएं।
नया हृदय दिया जाता है ताकि हम परमेश्वर की सच्ची संतान के रूप में बदलते चले जाएं। ये तो वही चरित्र है, वही रूप है, वही स्वभाव है। ये तो प्रभु यीशु मसीह के वो सारे गुण हैं, हमें इनका उपयोग करना चाहिए। अवश्य ही अभी भी पुराना स्वभाव है जो हमें नीचे खींचता है, पर हमें उसे मारना है, हमें उस पर जय पानी है और नए हृदय को बढ़ाना है, क्योंकि केवल उस नए हृदय में ही क्षमता है कि मसीह के चरित्र में बदलते चले जाएं। वो चाहते हैं कि सभी इस परिवार में जुड़ें, सभी इस कलीसिया में जुड़ें और बदलते चले जाएं प्रभु यीशु मसीह के स्वभाव गुणों में। जानते हैं प्यारे दोस्तों, तो स्वर्ग नीचे आएगा और आप बहुत ही सुंदर व्यक्ति हो जाएंगे। अब इस नए जन्म पाने के अनुभव में पवित्र आत्मा नया जन्म देता है उस व्यक्ति में एक और चीज को, और वो ये है कि पवित्र आत्मा नए जन्म का अनुभव देता है उस मनुष्य के मन को। और ये जो अद्भुत सच्चाई है ये हमें बताई गई है इफिसियों अध्याय एक वचन अठारह में। और तुम्हारे मन की आंखें ज्योतिर्मय हो कि तुम जान लो कि उसकी बुलाहट की आशा क्या है और पवित्र लोगों में उसकी मिरास की महिमा का धन कैसा है। इस तरह ये कहता है, उनके मन ज्योतिर्मय हो जाते हैं। अद्भुत है मेरे दोस्तों, मैं यहाँ बात कर रहा हूं नया जन्म, नया जन्म पाना पवित्र आत्मा के काम के द्वारा, यानी आत्मा नया जन्म पाती है, हृदय नया जन्म पाता है और मन भी नया जन्म प्राप्त करता है। नया मन, वाह, नया मन। पुराना मन हमें यीशु से दूर संसार की ओर लेकर जाना चाहता है, लेकिन नया मन हमारी बढ़ने में मदद करता है। गौर से सुनिए, मसीह के स्वभाव गुण में पहला कुरिन्थियों में परमेश्वर का वचन कहता है, परंतु हम में मसीह का मन है। मसीह परिवार में, विवाह में या फिर चर्च में हमारा मन ज्योतिर्मय होता है, हमारा मन बदल जाता है, हमारा मन तैयार किया जाता है कि मसीह के मन के अनुसार हम हो जाएं। और ये जो मसीह का मन है मेरे दोस्तों, जब हम प्रतिदिन अपने मन में बदलते चले जाते हैं, ये स्वर्ग को हमारे जीवन में लेकर आता है, हमारे परिवार में और हमारे चर्च में। आने वाले प्रोग्राम में हम इस पर और भी चर्चा करेंगे, लेकिन आइए अभी प्रार्थना करते हैं। अनुग्रहकारी स्वर्गीय पिता, प्रभु यीशु मसीह हमारे उद्धारकर्ता, प्रभु पवित्र आत्मा हमें तसल्ली देने वाले त्रिएक यहोवा परमेश्वर, हम आपकी स्तुति करते हैं, धन्यवाद देते हैं।
धन्यवाद प्रभु कि आपने हमें सिखाया कि हमें पवित्र आत्मा के बारे में बहुत सी गलत धारणाओं के बारे में सचेत रहना है। और साथ ही आपने हमें बताया कि पवित्र आत्मा कैसे नए जन्म का अनुभव देता है। यदि ऐसा कोई है जो इस नए जन्म के अनुभव से होकर नहीं गया है, पवित्र आत्मा हम प्रार्थना करते हैं कि आप उन्हें दीजिए ये नए जन्म का अनुभव। और हम लोग जो नया जन्म पाए हैं, मदद कीजिए कि हम अपनी आत्मा को नया बनाएँ, अपने हृदय को नया बनाएँ और अपने मन को नया बनाएँ, ताकि हम आत्मिक रीति से बढ़ते जाएँ और आपकी बहुतायत की आशीष प्राप्त करें, शारीरिक, भावनात्मक और आत्मिक रूप में, और एक दिन स्वर्ग में अनंत जीवन पाए। अपने लोगों को आशीष दीजिए, क्योंकि हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के नाम में ये प्रार्थना करते हैं, आमेन। मैं भरोसा करता हूं कि जो संदेश मैंने आपको बताया वो आपके लिए आशीष है। इस टीवी सेवकाई में बहुत सा खर्चा जुड़ा है। अगर पवित्र आत्मा आपकी अगुवाई करता है कि हमें योगदान दें, तो स्क्रीन पर दिए हुए इस क्यूआर कोड को नोट कीजिए, इसकी तस्वीर लीजिए और आप अपने डोनेशन ऑनलाइन भेज सकते हैं। साथ ही नोट कीजिए ऑनलाइन बैंक डिटेल्स जो स्क्रीन पर दिए गए हैं, आप अपनी भेंट राशि इसके द्वारा भी भेज सकते हैं। आप में से कुछ लोग पुराने तरीके का उपयोग करना चाहते हैं तो आप मनी ऑर्डर से भेज सकते हैं। कृपया हमारा एड्रेस नोट कीजिए, Abundant Life, 153 3 RT, Vijayanagar colony, Hyderabad 50057, Telangana, India. तो आइए बेनेडिक्शन के लिए सिर झुकाते हैं। अब हमारे प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह, परमेश्वर का प्रेम और पवित्र आत्मा की संगति आपके साथ बनी रहे, आपके परिवार के साथ, आप जो करते हैं आपके कामों में, अब से लेकर सदा तक बनी रहे। आमेन।